हेलो एवरिवन मैंनी लम्तिवारी आप सभी का मेगनेट ब्रेंस में बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेगनेट ब्रेंस एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको फोर्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक का सारज स्टेडी माटीरियल बिल्कुल फ्री अविलिबल करवाया जाता है जैसा कि हमने अपने परसू लास्ट टॉपिक उठाया था वह था वाके सलशूधन वाके शनशूधनम जो आता है जिसमें क्या होता कि हमारे सामने अशुद्व वाके होते हैं पूरे वाके में कोई एक शब्द होता है उसको अंडरलाइन कर देते हैं उसके नीचे लाइन की परिवर्तिन हो जाने से क्या होता है सारे हमारा जो वाक्य है वो क्या हो जाता है उसका अर्थ परिवर्तित हो जाता है यानि गलत हो जाता है तो जहां अशुद्धी है उसको हमें ठीक करना है बस यह है अशुद्ध जो वाक्य है किसी एक शब्द के वेज़े से जो अशु होते हैं संग्या का वचन देखना चाहिए हमें संग्या हो जो हमारे पास होती है उसके अनुसार हम सर्वनाम लगाते हैं सर्वनाम की वचन हो सकता है और यह और उसके साथ में अगर संग्या के जैसे सर्वनाम आएगा तो ऐसे ही अगर करता अगर हुआ तो उसके अनुसार क्रिया होगी तो अब वचन संबन्दी अगर जब वो पूछते हैं आप से तो कैसे पूछते हैं कि कोई संग्या हो गई तो वो कहेंगे यह कहा सह और यहां लिख दिया बालिका ठीक है यहां पर सह न लिखके यह बालिका लिखा है और उन्होंने लिख दिया यहां पर ता लिख दिया ताह बालिका या फिर लिख दिया सा बालिके ठीक है तो यहां पर वो क्या कहते है कि जब और अंडरलाइन उन्होंने यहां पर कर दिया पहले तो तो हमें क्या देखना है कि संग्या को देखना है संग्या यहां पर क्या है हमारी बालिका शब्द है यहां पर बालिका यानि एक वचन की बात हो रही है तो यहां पर हमें फिर सर्वनाम देखना पड़ता है कि संग्या जैसी है वैसा हमारा सर्वनाम होगा वह ऐसे भी नहीं पूछ सकते हैं हम उनक क्स myself search myself नब को कर देंगे और सर्वनाम जैसा होगा उसके अनुसार हम संग्या को कर देंगे तो यहां पर यह हमें पता को एक मैन देक्षिये हाद के हम लिए के लिए आता है गलत ही इसमें यह है कि यहां देखिए इन्होंने लिंग तो समान दे दिया कि यह जो वह शब्द के रूप जो बनते हैं कि सा ते और ताह इस प्रकार से यह वह शब्द के इस्त्री लिंग के लिए बनते हैं तो यह तो ठीक है कि यह भी ताह इस्त्री लिंग का है और बालिका शब्द इस्त्री लिंग है यहां पर भी कह दिया कि यह साथ शब्द बालिका साथ इस्त्री लिंग का है और बालिका शब्द भी जब इधर यहां पर अगर लिंग संबंदी कोई नहीं है तो फिर हम क्या कर पढ़ते हैं तो पहले अभी हम वचन सम्मंदी पढ़ रहे थे तो वचन में हमने पहले लिंग देख लिया तो भूले ठीक है यह इसके बाद हम देखेंगे कि अब वचन के अनुसार देख लें कि कहीं ऐसा तो नहीं कि नो ने इन में वचन का कुछ परिवर्तन कर दिया वो इसको अशुद माना जाएगा तो यह जो जो गलत होगा उसको इसके अनुसार ठीक कर लेंगे कैसे बाली का जब एक वचन का है तो यह ताह शब्द भी क्या बन जाएगा हमारा सा बन जाएगा एक वचन का रूप ले लेंगे अब यहां कहेंगे यह बाली के शब्द लग लिखा हुआ है यह हमारा दोईवचन का है तो और यह हमारा जो अब देखे अंडरलाइन इनने इस पर की हुई है इसका अर्थ है में इस सा को इसकी अनुसार परिवर्थित करना है अर्थात यह सर्वनाम जो शब्द है उसको संग्या के अनुसार हमें परिवर्थित करना है तो कहा कि जो बालिके शब्द है ये दोई बचन का रूप है बालिका बालिके बालिकाह यही रूप बनते हैं बालिका बालिके और बालिकाह ठीक है और उन्होंने कहा है कि इसके अनुसार अब इसके अनुसार इसको परिवर्थित करना है वो कुछ नहीं कहेंगे वो तो सिर् क्यूकर से लिखआओंगा नहीं होगा तो कोकी क्रिया लगा देंगे वह वहां लिख देंगे चल glacier के में कुछ भी ट्रिया लिख सकते हैं लेकिन उन्होंने उन्हें सही क्या करवाना इसको करवाना है तो हमें उसको देखेंगे यह कुछ नहीं करेंगे हैं तो फिर यहाँ सजारों He ठीक है तो फिर ये तो कोई गलती है नहीं तो दूसरी गलती क्या हो सकती और दूसरी वचन के लिए प्रियोग उताद है सा ते ताह तो बोले क्या करना है बोले यह करना है कि जो सा शब्द एक वचन का है उसको भी इसके दोए वचन के अनुसार परिवर्थित कर दीजिए तो लिख दीजिए ते बस हो गया यह परिवर्थन हो गया अब ऐसे ही यहां पर भी उन्होंने यह लिख दिया ते बालिका और यह अंडरलाइन कर दी उन्होंने वो नहीं कहेंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है पहचान हमें करनी है तो हम कैसे करेंगे यह भी तो हमें आनी चाहिए तो वोले हम बिल्कुल कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते तो कहा कि यहाँ यह सर्वनाम शब्द है ते शब्द क्या बनता है हमारा सर्वनाम और वोले यह क्या है वोले संग्या है अब अगर संग्या हमारे पास दी हुई है और सर्वनाम को ठीक करना है तो उसको किसकी अनुसार क स्थिक्ट पहचानेंगे ठीक दॉनों के समान है यह हमारी स्त्रीलिंग है तो अब वचन देख लो पहला पहचान लोगर समान है तो ठीक है नहीं तो फिर अब वचन पह देख लीजे तो बालिकाह शब्द बहुचन का होता है और ते शब्ध होता है दोए वचन का अगर यह वचन का है वह बहुचन है तो वचन समान होने चाहिए जैसा संग्या का वचन होगा वैसा ही हमारा कैसा होना चाहिए हमारा सर्वनाम का भी वचन होना चाहिए तो ठीक है हम कर सकते हैं इसको ते शब्द जो हमारा है उसको हम बहुचन का बना लेते हैं तो ताह बन जाएगा तो वोले ये हो जाएगा ताह तो वोले अब करेक्ट क्या होगा वोले करेक्ट होगा सा बालिका ते बालिके ताह बालिका वह लड़की है वह लड़की पढ़ती है ते बालिके इनरत्यता वे दो लड़किया नाचती है और ताह बालिका क्रीडनती यानि वे सब लड़किया खेलती हैं अब वोले सही हुआ अभी गलत था ठीक है यह हो गया अब इसके बाद क्या हो सकता है अभी देखो और भी परिवर्तन हो सकते हैं अब किस प्रकार से और अभी उन्होंने किसको सर्वनाम को गलत बताया था अब वो किसको कर सकते हैं संग्या को गलत कर सकते हैं तो और यहाँ पर कर देते हैं पठंती और यहाँ पर कर देते हैं निरत्यती कर देते हैं इसको और यहाँ पर हम कर देते हैं ताह पठंती सा पठंती और यह क्या दिया क्रीड ताह ठीक है अब यहाँ पर यह क्या कर सकते हैं कि यह बालिका शब्द है इसको उन्होंने कर दिया बालिका ठीक है यहाँ पर उन्होंने कर दिया इसको बालिका ठीक है किस प्रकार से कर सकते हैं अब वहाँ पे उन्होंने क्या करेंगे कि इस प्रकार से भी वाकिय आ सकता है अपना कैसे आ सकता है यहां लिखा है ताह बाली का पठंती यहां लिखा है सा बाली के नृत्यती ते बाली का क्रीड तह अब इसमें हम क्या कहेंगे बोले हमारे पास यह संग्या शब्द दिया ह हुआ है और बोले सर्वनाम दिये हुए हैं तो अगर संग्या को अब ठीक करना है तो हम क्या कर सकते देखे प्रकार हम आपको बता रहें कि किस प्रकार से अशुद्धियां आ सकती हैं और उनको आप कैसे पहचानेंगे तो पहले आप कहेंगे कि पहले तो हम दो चीजें हमार ठीक है यह संग्या सर्वनाम लिंग तो बारे में तो बिल्कुल ठीक है तो वह वह शब इसका अर्थ निकलता है इसका अर्थ क्या निकलता है वी सब सा का अर्थ निकलता है वह ते का अर्थ निकलता है वे दोनों और ताह का अर्थ निकलता है वे सब वह लड़की वह लड़की वे दोनों लड़कियां और वे सब लड़कियां तो यहां कहेंगे बहुचन का सर्वराम है तो यहां पर संग्या फिर एक वचन की क्यों लगी ह करेंटी है करी यह लगे हुए कर दो आपको पता चलेगा कि यहां क्या करेंगी चीक है तहीं कर दो और नहीं तो क्रिया भी तेख लीजे नि पर आगे क्या हो सकता है दूसरा ने किया है यह बाली जब injury झाल है चैनल नि अनुसार अब इसको परिवर्थित करूँ पेले हमने यहाँ में अशुद दिथी तो इसकी अनुसार कर लिया था अब मुझे अब अशुद दोनों ने संग्याओ को अशुद कर दिया तो उले अब क्या करना है उले ये करना है कि अगर सर्वनाम हमारा एक वचन का है तो संग्या को भी एक वचन का कर लीजिए तो एक वचन में बालिका शब्द का रूप क्या बनता है बालिका बस यह हो जाता है बालिका बालिके बालिका अब कहते हैं तो अब next में देख लीजे बोले ठीक है अब सा बालिका नृत्यती यहाँ पर अगर सर्वनाम भी ना होता आपके पास यहाँ पर सर्वनाम ना होता और वो उन्होंने इस प्रकार से दिया होता कि बालिके नृत्यती तब भी आपको अगर वचन परिवर्थन करना होता लिंग परिवर्थन आपको पहले हमने कौन सा वचन परिवर्थन का बताया था तो यहां पर भी अगर वचन परिवर्थन करना होता तो कैसे करते बुली य एक वचन की है अशुद्ध इसको है मतलब जो अंडर लाइन है उसको ठीक करना है हमेशा यह ध्यान और लाइन वाला होगा उसी में परिवर्तन करेंगे हम ऐसा नहीं के भई करने को तो हम बालिके के हिसाब से इसको लिटते तह कर सकते थे कर सकते थे कि नहीं क्यों क्रिया को परिवर्तिन नहीं कर रहे क्योंकि एक्जामनर यह नहीं कह रहा है कि आप क्रिया को ठीक करो अपने हिसाब से शुद्ध मत करो वो तो यह कह रहा है कि जिसको हमने अंड बाले का न्रत्यति जनी सा बाली के न्रत्यति तो वो लिजाएक वचनका है क्रिया एक वचन प्री हमारा जो करता है वो क्यों एक दव oldestnya का है तो वह वाय शोंवित कर दीजिए आप एक वचनक्र नेक्स्ट में आते जो में लिखाँ है टे बाले वचन का होता है तो बाले का शब्द भी क्या हो जाएगा क्या बन जाएगां बालिके और ये देखा ब बाले क्या अब इसी में आ जाता है एक नया टॉपिक बोए nemům पले मैं य ने संबन्दी अशुद्या खो लिंग संबंदी अशुद्धियां आएंगी जब हमें वचन पता चल गए तो अब हम लिंग संबंदी अशुद्धियां भी डूंड के उनको सही कर सकते हैं तो वह पहले कहरें कि संस्कृत भाषा में तीन लिंग होते हैं कौन-कौन से यह अपन पढ़ते हुए चले आना कि पुलिंग होता है फ्ली पूरुष कॉलिंग जाती का हो पूलुंग हो जिन से हमारों से श्ट्री में आए तो वह हमारे कोन से हो जाते हैं पूलिंग हो जाते हैं ओधारण के त्वर उन्होंने कहा दिया कि छातर राम अश्व सिंघ आदि ठीक है और एक और आपको पहचान बता हैं कि अकारांत याँनी छोट अचोटी ए और छोटा फू इन से शुरू होने वाले प्राया है सारे शब्द कैसी होते हैं हमारे पुरलिंग होते हैं यह बहद पहचान वाली बात बताया यहां बढ़ा ऑ । बड़ी ए और बड़ा उ रिकारसे मीं दोनों आ जाते हैं री हमने शब्द क्यों नहीं बताया क्योंकि मात्र और पित्र तो देखेंगे मात्र शब्द स्त्री लिंग भी हो जाता है पित्र शब्द हमारा क्यासा हो जाता है पूर्लिंग हो जाता है तो इसलिए हमने उनको नहीं बता है वहां पर हमें देखना हमारे पुर्लिंग में ही आते हैं भई फिर वो बात अलगे कि किसी लड़के का नाम ही बड़े आ से अंत करने पर रख दू तो फिर आपन उसमें क्या गर सकते हैं लेकिन प्राया जो होते हैं 99% की बात बताएं तो 99% में छोटा चोटी ए और चोटा उ से अंत होने वाले पु नंसंगर में हमें पता चल जाता है कि जैसे फल शब्द लिखा हुआ है तो आ हमें यह पुरश जाती का है उपु सकले पुें आरहरा कि रिं आता रहा है हमारा जाता है में नंतियाता है तो जासे देखिए धनम पुस्तकम रुपयकम चित्र रुपयकम किसको appel? देखे नटेज्टिति रोपए को तो हमारा धनम हो गया पुस्तकम हो गया धन शब्द है कैसा पता चल रहा है कि स्त्री जातीया पूर्ष जातीया तो नपुन्सक में पहुंच गया तो यह तो हमारे हो गया लिंग को थोड़ा साब को पहचानना बता दिया इसके साथ में आपको उने किस प्रकार से ठीक करना है जैसे आपको पता है कि रामशब्द के जो रूप है एक वचन में यह बालक शब्द की कहें तो बालक शब्द के अगर एक वचन, दोई वचन और बहुचन में हम रूप देखें तो क्यासे बनते हैं बालकह बालकव और बालकाह यह बनते हैं वहीं इस त्री मुसग लिंग में देखें तो रूप क्या बनते हैं हमारे फलम फले और फलानी ठीक है यह रूप बनते हैं जैसे हमारे पुर्लिंग जो भी होंगे शब्द उनके कैसे बनेंगे रूप कत्मा बिभक्ति के कैसे बनेंगे बालकह बालकव बालकाह ठीक है बुले इस्त्री लिं तो ले लता लती लता इस प्रकार से रूप बनते हैं ठीक है अब उले नपुनसक लिंग में कैसे बनाते हैं उसमें बनाते हैं फलम फले फलानी एक फल होगा तो कहेंगे फलम दो फल होंगी तो कहेंगे फले और बहुत सारे होंगे तो हम कहेंगे फलानी अब गलती कैसे बना लिंग है तो उसको वो जल ना कहके क्या कह देंगे जलम ना कहके जला हर शब्द लिख देंगे तब अब हम कहेंगे कि यह लिंग संबंदी गलती हो गई क्योंकि यहां पर पूरलिंग शब्द के हिसाब से जला हर शब्द लिखा है क्योंकि देखिए बाल का हर शब्द कैसा जा रहा है पूर लिंग और जो जल स्वयम में है वो नपुन्सक लिंग में आता है तो उसका जलव शब्द नहीं बनना चाहिए उसको जलम बनना चाहिए और इन्होंने गलती कर दी है तो इसको हमें परिवर्तित करके करेंगे हम जलम ऐसे ही अगर वहां पर उन्होंने दे द यह दो लिंग में आते हैं अश्वशब्द पूर्लिंग में आता है यानि घूड़ा और अश्वशब्द आता है घूड़ी यानि यहां पर अब हमें पता चलिए जैसे यह लिखा है गज और यह लिखा है गजा यहां लिखा है अज और यह लिखा है हमारा अजा हमें पता है कि यह हमारा पूरलिंग है और यह हमारे स्त्रीलिंग है अब हमें जब यह पता है कि अश्वशब्द हमारा पूरलिंग में आता है और यह अकारांत है और अगर उन्होंने इसको किस में लिख दिया यहां लिख दिया अश्वम अगर यहाँ पर वैसे correct जो होना चाहिए वो लिखा है घोड़ा दोड़ता है तो उसको कह रहे है यह रिजर भी नहीं चलती कभी कभी तो यह लिखा हुआ है आपका अश्वशब्द लिखा हुआ है और यह लिखा है धावती और उन्होंने लिख दिया अश्वम और इसको कर दिया अंडरलाइन तो अब जब कि हमें पता है कि अश्वशब्द कैसा है हमारा अश्वशब्द है हमारा पुर्लिंग और उन्हें लिख दिया अश्वम यानि ऊधावदी यानि दोडने की क्रिया अश्व कर रहा है यहाँ पर करता है यह ओ करता का एक वचन में कि प्रतमा विभक्ति में क्या बनते हैं हम पहले अश्व देखना पड़ेगा कि यह किस लिंग में हैं यह पुर सक लिंग का क्यों बना दिया यूंकि इसको इन्होंने क्या बना दिया फलम की तरह बना दिया फलम फले फलानी इस प्रकार से बना दिया तो यहां पर इन्होंने लिंग संबंदी क्या कर दी गलती कर दी कैसे कर दी धावती क्रिया एक वचन की तो है ठीक है यह एक वचन का व वोले अश्वह शब्द होता है पुर लिंग में तो एक वचन में और नपुनसग लिंग में फलम होता है तो हमें पता है कि अश्वह हमारा नपुनसग लिंग तो है ने तो वोले इसको क्या करेंगे वोले इसको हम ठीक क्या कर देंगे इसकी हम शुद्ध कर देंगे अश्व अश्वह धावती तो अब ये लिंग सही हुआ अब सही हमारा करेक्शन हुआ अश्वह धावती हो गया और किस प्रकार से देख सकते हैं बोले देखिए और देख लेते हैं अपन उधारन इस प्रकार से समझ में आए कि लिंग हमें कैसे परिवर्थित करना है बोले ऐसे भी सकते हैं अब और देख लेते हैं हम इसी के उधारण अब देखिए यहां लिखा है हमारा कि फ़ला कि फ़ला पतती अब गिरने की क्रिया क्या है यह पतती यह गिर रहा है लेकिन अब यहां पर देखिए जो फ़लषब्द है वो हमारा कैसा है नपुनसक लिंग में कैसा है नपुनसक लिंग में और यह जो शब्द बना हुआ है अगर आप इसका रूप देखें तो बुले यह तो हमारे किसके अनुसार चला है के लिए बफ nelन के लिए बना हुआ है लन के लिए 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 ल्हाएं दिया लाव 맛있 लिए तो यहांपे जो फल शब्ध है लिए अब यह तो हमें पता चल लए कि चलिए रहा है गिरता है और फला अक की बारे में बात हो रही है तो बोले जहां पर एक वचन का है यहां पर एक वचन की चलो दोनों ठीक है ये भी एक वचन का है और एक वचन का भी है लेकिन फल जो शब्द है वो नपुनसक लिंग में आता है फल हमारा ना ही स्त्री लिंग होता है ना ही पुर लिंग होता है तो बोले जब नपुनसक लि परिवर्थित करेंगे इसको फलमपतती सही होगा गलत फला शब्द गलत है यहां पर gramm पतती आपकि परिवर्थित करेंगे इसको स्ट्रीकित जाएullah ता इसका एक बचन का रूप और जब कि होना चाहिए था कौन सा फलम होना चाहिए था नबुन सक लिंगे की तरह होना चाहिए था अब और देख लेते हैं जैसे यहां लिखा है हमारा यहां लिखा हमारा वोले बालि कह बालि कह पठती अब यहां पर उननों यहीं गर्वर्ण कर दी वोले जो बालि का शब्द है उसको उनने क्या कर दिया बालि कह कर दिया जबकि होना किया चाहिए है राम हाक की तरह चल रहा है इसमें रूप। बालेका شब्द्ष तरी Link है और रूप उन्होंने उसको पुर्लिंग की तरह बना दिया। कैसे जब बालिक बालिक के शब्द तो होता नहीं है शब्द क्या होता है हमारा बालिका और बालिका को उन्होंने क्या कर दिया उन्होंने बालिक कह कर दिया जबकि यह तो पुर्लिंग की तरह है पुर्लिंग में ऐसे रूप बंदें के रामह रामु रामा विसर्ग जो आते वुल्स बढ़ें की मात्रा आतीं क्योंकि वचन ठीक है देखिए वचन क्यासे ठीक है में प्रिया में ठी लगा हुआ है और लेकिन यहां पेनों ने बालिक कह कर दिया बालिक होता नहीं पूर्लिंग अगर यह पूरलिंग बालक शब्द होता तो सही होता है यह चोटी की मात्रा नहीं होती तब बोले यह सही होता बोले लेकिन यह चोटी की मात्रा जो है वो बता रहा है कि यह स्त्री लिंग जाती की है और तो इसको पुर्लिंग की तरह रूप क्यों बनाया एक वचन में नहीं बनाएंगे क्या करेंगे तो इसका हम लिंग परिवर् फचन तो इसी की अनसार देखेंगे कि बूले पठती एक ही लग रही है यहां पर अन्ती लगा उता तो पठती तव इसका बभवचन कारूप आप लिग देती यहां कुछ भी लिखा होता इसको आप कर देते इसकी क्रिया के अनसार वह लेकिन यहां पर क्रिया फूले ठीक ल लगा के बना धिया पॉर्लिंग की तरह रूप बना दिया तो सही रूप क्या बनेगा आलज कहने बनेगा मुल्य बनेगा बालिका जालिक पठती इस प्रकार से यह क्या हो गए हमारे लिंग स संब्सक्ति फिर गलत उन्होंने क्या बताया है ऑगलत यहां दीजे व्रक्षे और फिर लिए संती अब इन दोनों को पहले आप देखिए ये व्रक्षश शब्द है हमारा बोले ठीक है और यह क्या लिगा है बहुवचं संती है संती का अर्थ है यानि बहुवचं की बात आ रही है थीक है अब यहां पर जो फल शब्द है फल जो में पूर्लिंग की सर लगाते और यहां पर शब्द यह ना स्री लिंग है न divergence तो भी buscando करो बनाना में बहुवचन में ही यहां पाइक क्रिया ऑपão बता tenth की तो ठाहता है। लेकिन इसका लिंग परिवर्तन करूँ वो ले कैसे वो ले जो रक्षे है संती कहा रहा है कि जो फलाह शब्द है फलाह किसमें बनता है बड़िया की मात्रा व विसर्ग कहां आता है पूरलिंग और इस्त्री लिंग के बहुवचन में आता है जैसे रामाह या बालकाह और यहां पे आता है बालिकाह तो वो ले नपुनसक लिंग में क्या आता है वो ले आनी शब्द लगता है बड़िया की मात्रा विसर्ग लगते हैं स्त्री लिंग और पूरलिंग में और हमारे जो नपुनसक लिंग में जब बहुवचन मनाएंगे तो क्या होता है फलम फले फलानी तो यहां पर आ जाएगा हमारा फलानी व्रक्षे फलानी संती ठीक है अब उन्होंने कहा मम मित्रह मूर्ख अस्ती उन्होंने कहा मेरा मित्र मूर्ख है ठीक है अब जब मम मित्रह मूर्ख अस्ती तो अब यहां पर मम जो मम शब्द सही है उन परिवर्तन किसमें करो गलत क्या लेका है मित्रह मूर्ख लेका है तो जो मित्र शब्द होता है मित्र आपका कोई भी हो सकता है मित्र में किसी लड़की का नाम नहीं लिया जा रहा है तो अगर मित्र शब्द है तो वो हमारा नपुनसक लिंग में आता है दोस्त आपका कोई पुरलिंग में रखें तो इन्होंने बुलिक пытा कर दी मित्र जो है वहमारा नप 여자 हो क्यों चाएगा तो की यह कर द physiology की रूप हमारे कैसे बनते हैं कि फ़ल शब्ड के अगर नपुनसक लेंग के अगर रूपों को देखें तो उसकर हमारे परैंग्स लानी देखें यहां पर हम फिरसे कीवर्ड थोड़े से लेखें देते हैं जिससे आपको आसानी होगी समझने में कि हमारा जो पुर्लिंग होंगे वह कैसे बनते हैं रामह रामह की तरहं को इस त्री लिंग में हमारे बनते हैं लता लते लता और वहीं पे नपून सगलिंग में हमारे बनते हैं फलम फले और फलानी तो अब हम एक चीज हमें क्या एक वर देखो दो चीजे हमें हम अमिशा कहते हैं कि दो चीजों को ध्यान किया किजिए कि लिंग और वचन तो सबसे पहले इन्होंने हमें क्या गलती कर दी है कि यहां प संती बताएं आपको अस्तिल के हिसाब से क्या होना चाहिए एक वचन होना चाहिए तो एक वचन का इन्होंने विभक्ती तो ठीक लगाई है लेकिन इन्होंने पुर्लेंग में गलती कर दी तो क्या हो जाएगा अब जो मित्र शब्द है वह रूम पताएंगे उसको फलम की त मित्र नपुन्सक लिंग है तो क्या बन जाएगा वहीं हमारा यह हमारा बन जाएगा मम मित्रम अब ठीक है मित्रम है तो मित्र शब्द सही कर दिया तो अगर यह नपुन्सक लिंग में है तो उसका विशेशन भी नपुन्सक लिंग में होगा तो कैसे हो जाएगा मूर्ख जो शब्द है वो भी बन जाएगा मूर्खम यह हमने विशेशन शब्द जब आपको बतायते बनाना सिखायते तब हमने आपको बताया था कि जैसा हमारा करता होता है वैसा ही उसका विशेशन जैसी संग्या होती है वैसा ही उसका विशेशन उसी लिंग में होता है तो मित्र मित्रह शब्द मित्रम में बदल गया पूरलिंग से वो हमारे सही नपुनसक लिंग में आ गया तो हमारा जो विशेशन भी होगा वो भी कैसा हो जाएगा हमारा विशेशन भी लिंग के अनुसा नपुनसक लिंग में परिवर्थित हो जाएगा तो अब सही होगा मम मित्रम परिवर्तन हो रहा हो लिंग के अनुसार हमारी कौन-कौन सी विशेशन भी आ सकती है अच्छा एक चीज़ आप आपको और इसमें बताएं कि लिंग संबंदी कैसी कैसी कहां कहां पर आ सकती है समस्यां चलिए पहले इसको समझा दें फिर आगे वाली जो ब्लेंक स्लाइड मि क्या होता है ठंडा शीतल का अर्थ क्या होता है अब जब जो ठंडा शब्द है यानि यह विशेश्ता बता रहा है अगर विशेश्ता बता रहा है तो विशेश्ण शब्द किसके अनुसार होता है बोले हमारी संग्या के अनुसार बता रहे है किसकी विशेश्ता बता रहे बोले क्या विशेषता है पूले यह क्या ने सीतला यह बड़ेया की मात्रा यह आएगी क्योंकि जो हमारा अगनी शब्द है क्या लेखा है अग्नी नहीं ही फोले यह पुरलिंग वाची जब अगनी शब्द अकारांत शब्द है हमारा और कैसा हो रहा है छोटी एकी बात रहा है सौरी अगनी शब्द हमारा कैसा है इकारांत है पुर्लिंग है तो हमारा जो क्या बनेगा विशेशन इसका बनेगा वो भी पुर्लिंग में बनेगा वोले कैसे वोले शीतला शब्द जो होता है देखिए पीछे बड़े आकी मात्रा देख रही है शीतला में और देखिए बड़े आकी मात्रा गर विशीशन में है तो समझ लीजी यह स्त्री लिंग का है जैसे बालिका, लता, चटका, सिक्षिका, अध्या, पिका, देखिए सब में बड़ी आकी मात्रा आ रही है तो यह मंणले आकी मात्रह कहा रहा है कि इनों ने लिंग गलत कर सिटलष हूना चाहिए था वन्होंने करदिया शीतलष बात यह तो किछी के लिए बात आ रही थी वह यह अगर को यहां पर कि रीला कि वाजी शब्द होता तरिम में यहां पर भूहाई नहीं देख लिएख तो यहां पे पीछ हे अगर आपके पास देख लीजेगा यहां पर विसर्ग है तो उसकी विशिशन में भी विसर्ग लगा देना अब उली ठीक है अब यदि यहां पर बालिका होता बालिका होता और यहां पर लिखा होता भद्रह यानि बालिका अच्छी है बालिका भद्रह अस्ती भद्र शब्द का आर्थ क्या होता है अच्छा ठीक है अब भद्र शब्द से लिए कहते हैं कि वह भद्र लग रहा है अ लगाने से उसका विलूम हो जाता है और भद्र का आर्थ होता है अच्छा लगना तो यहां पर बाल कह भद्रास्ती तो यहां पर विसर्ग है तो इसकी विशिशन में भी विसर्ग लगा दूँ ठीक है अब कहा यहां पर देखे हम आपको तरीके भी बताते जा रहे हैं यहां लिखा एक फलम और यह लिखा है मधुरह तो बहुत आसानी से हम लिंग परिवर्तित कर सकते हैं फलं है तो हमारा क्या होगा जैसे बाल कह है तो हमारा विशेशन भी भद्रह होगा यहनी विशेशनमें भी क्या लगेंगे विसर्ग लगेंगे लड़की है बढ़या की मात्रा लगी है तो आगे वाले हमारे विशेशन में भी उसी के अनुसार जो उसके पीछे का होगा ना जो इसके पीछे का प्रत्या लगा होगा वैसा ही प्रत्या विशेशन में भी लगा दीजिगा तो इस प्रकार से हम आसानी से इन चीजों को कर सकते हैं बहुत बड़ी च तो क्या करो इसको शीतलह कर दीजिए अगनी ही शीतलह अस्ति ठीक है यह हो क्या चलिए अब आगे और थोड़ा सा और अब एकस्पेन कर दें इसको कहीं पर कोई कोई रहे जाए वो लिए देखे आपको जब वचन संबंधी कोई गलती होती है तो भही वचन कहां-कहां-कहां पर एफ्यक्ट करते हैं उनको देख लेते आपन जैसे एक तो संग्याओं में करते हैं संग्या उसके अनुसार उसकी सर्वनाम और उसके अनुसार उसके विशेशन ठीक है और प्रश्नवाचक शब्द भी कुछ-कुछ आ सकते हैं जो आ सकती जिनकी संभावना हमें है उन चीजों को हम जरूर बताएंगे प्रश्नवा देपाचक की वह गलत लिख सकते हैं वहीं गलती करने के लिए आपको अगार उन्हें बताना होने लिंग संबंधी कोई न कोई अशुद्धी उन्हें बनानी है तो क्या कर सकते हैं भमें क्या करेंगे मुझे संग्या फूर लिंक का दे देंगे उसके एंसर सर्वनाम उसका इस तरी लिंग का दे देंगे तो गलती यहां पर हो जाएगी दूसरा क्या कर सकते हैं बोले कर सकते हैं कि संग्या सरवनाम मैंसे कुछ भी लिख दें विशीशन उसमें विशीशन का लिंग परिवर्दित कर दें और बोले क्या हो सकता है और क्या गलती हो सकती बोले ऐसी भी जैसे इसके हम संग्या के देखें तो अकारांत पूर लिंग के देखें तो रामाह रामौ रामाह तो आप टिक है वही लड़की है तो क्या हो जाएगा लता लता लते लता ह सकoteCE नपुन्सक लिए बनता है कि लो करना की किस प्रकार सहे गलतियां सकते हैं और लिंग संबंदी उन्होंने बोला है वचन एक वह वचन के अनुसार अशुद्धी देंगे एक आपको लिंग के अनुसार देंगे एक आपको लकार के अनुसार देंगे एक विभक्ति के अनुसार देंगे चार पांच गलतिया वो देना है उन्हें और उन्हें हमें सही करके के अनुसार दे सकते हैं सर्वनाम क्यासे बनते 25 सब्सक्राइब एक विए रिया थे क्या वक्यां पना हैं जैसे हमारा शब्द हम भद्र शब्द ले अपना तो क्या बन जाएगा इसका लड़का है तो क्या बनेगा भद्रह दो लड़के हैं तो क्या बनाएगा भद्रव और बहुत सारे हैं तो क्या बन जाएगा भद्रह ठीक है वहीं पर लड़की होगी तो क्या बनेगा हमारा भद्रा इसी के अनुसार दो लड़कियां अच्छी होंगी दो लड़कियां अच्छी हैं सब मैंसे तो कहेंगे भद्रे वो बोले बहुत सारी हैं तो कहेंगे सब लड़कियां अच्छी हैं तो क्या कहेंगे हम तो कहेंगे हम भद्रा है क्या हो जाएगा भद्रा ठीक है वही पे अगर फल की विशिष्टा बतानी है तो हम क्या क्या देंगे उसको मधुरम जैसे फलम में हमारा क्या लेगा हुआ है माहलंत है तो इसी प्रकार से विशिष्ण में भी माहलंत आ जाएगा दो फल मीठे हैं तो कहेंगे मधुरे और वहीं पे बहुत सारे फल मीठे हैं तो कहेंगे मधुरानी फलानी मधुरानी फलम शब्द आएगा तो कहेंगे फलम मधुरम फले मधुरे फलानी मधुरानी चीक है इस प्रकार से आ सकते हैं फिर क्या प्रश्णवाचक शब्द भी लिंग की अनुसार परिवर्तित होते ह जैसे हमारे उसके लिए पूरलिंग के लिए बात करी जाए तो प्रश्णवाचक शब्द क्या बनता है वो ले कह कव और के लड़कियों के लिए बात बनती है तो वहीं पे जैसे यह सा बना तो यहां पर का बना यहां लड़कियों के दो लड़कियों के लिए के ते बना तो लट एक लड़कीयों की देखे तो लताह यहां पे कथ एा यहां पर कंप यहां पर देखिए आए आ यह सबीमें यही तीनोच कंती उसके सर्वनाम में यही समानारी उसकी विशेशन में यही समान नहीं तो उसकी प्रश्णवाचक में भी यही समानता आ जाएगी तो और नपुन्सक लिंग में तो यहां पर कत्ते तानी है तो यहां पर आजाएगा किम के और कानी अब हम एनको देख कर अपनी क्या करेंगे इनको उस्तही करने की कोशिश करते वो लिके से पुले यहां लेका है धनिकस्य भ्रत्यम पत्रम आणिया दि अब जो भ्रत्यम शब्द है गजश्ब्द है इसको इननों ने गलत लेका उख हुआ है वोले क्या गलती हो सकती है वोले इसमें बोलि यह गल्टी हो सकते हैं कि भत्यशब्द होता है भत्यक आरत होता है गर इसे भत्याに च सब्सक्राफवत होता है तो सेवक यह प्रत्यप लिखा है नंहों नपुन्सक नहीं वोता है तो बोली क्या करो व्रकार दो इसको नपन सब्सक्लिया से पुलिंग नघी नहीं हमें यह सिर्फ हमें पूरा वाके उसी प्रकार से लिखेंगे आप लिखेंगे कैसे यह भी आप समझ लीजिए धनकस्य वैसे ही लिख देंगे अब पत्रम आनयती ऐसे ही पूरा जैसा का तैसा लिख देंगे सिर्फ परिवर्तन आप क्या करेंगे जो भ्रत्य शब्द है उसका लिंग परिवर्तन करेंगी यह बताएंगे इसमें लिंग संबंधिया शुद्धी है वो तो सिर्फ अंडरलाइन करके छोड़ देंगे और कहेंगे आपको देखो इसमें पैचान हो क्या लिखा है तब आप यह चीज आपको खुद नोटिस करनी है वोले कैसे करनी है वोले आप यह देखेंगे बोले यह भ्रत्यम शब्द लगा हुआ है और भ्रत्य जो होता ह है वो कियासा होता है पूर्लिंग होताय है कि जिसका एक वे लिए रूप होना चाह Toronto मढाइक ह fingerna चाहिए ला रहा है तो देखो क्रिया में ती लगा वह है यानि प्राव है तेशबद लगा हुआ एक वचन की ही बात आएगे एक वचन तो आएगा लेकिन अब यह पुरलिंग का आएगा नपुन सगलिंग का नहीं आएगा तो भरत्यम की शब्द क्या हो जाएगा जगे यहाँ पर लिखेंगे धनिकस्य भरत्यह जो भरत्य नौकर शब्द है वहमार नौकरानी हमें पता चल्टा के नौकर या नई आदमी कोई नौकरो ऊगा अगा नोकरानी होगी तो और तो लड़की स्त्री लिंग जाती की कोई भी होगी ठीक है नपुन्सक लिंग उसमें हम नहीं के नहीं ठीक है तो कहेंगे हम धनीकस्य भ्रत्यह पत्रम आनयती अपनी पैन का कलर चेंज कर ले नहीं तो वहीं पे बीच में आए आखो तो देखिए भष्यां शब्द से हमने इसको भष्या कर दिया यहां लिंग परिवर्दित कर दिया अब कहा व्रक्षई शोभते व्रक्ष व्रक्ष से क्या करते है शोभेत होता है वोले क्या शोभेत होता है वोले उद्यानः अब जो उद्यानः शब्द है रूप किसकी तरह बना है रामः की तरह बना है वोले पुर्लिंग की तरह बना है और उद्यान शब्द क्या होता है स्ट्रीलिंग होता है पूर्लिंग होता है या नपुनसगलिंग होता है यह तो नपुनसगलिंग होता है क्योंकि उद्यान शब्द बगीचा शब्द ना तो वो हमारा लड़की में आता है ना लड़की में आता है यह चीज हमारी क्या आती है नपुनसगलिंग में तो जो उ इसमें तृतिया बिवक्ति लगी है इससे भी हम अर्थ भी बना सकते विले व्रक्षय जैसे रामई ही शब्द बनता है तिर्थिया बिवक्ति बहुजन का तो बुले यहां पेली यह लिखा यह लिखाई व्रक्षों से शोभत होता है शोबते शोनवेत होता है गुली क्या शोन ऊता है कि उद्द्द्यान है नहीं उद्द्द्द्र मगया क्योंकि यह वह हमारा क्या है नफुन सक्मेड है आप लोगहर न करनी यह प्राता है अब कि यह शब्द चाहा है लोब पहले तो सबसे पहले आप जब यह ऐसी अशुद्धी देखें तो पहले उसका मूल शब्द लिख दीजी उसकी पीछे की आप क्या था दीजी विभक्ती हटा दीजिए अलग जैसे आपने लोब हर शब्द देखा तो उसका आप यहां पर लिख दीजी यह लि जालचँ क्या होता है पुलिंग होता है जो लोभ सब्ध होगा बोलेग में राम हाया की तरह बनाओ तो क्या ओजाएगा लोभम ना करनिया ठीक है नहीं करना चाहिए लोब नहीं करना चाहिए बाकी हम किसी चीज को परिवर्तित नहीं करना है जिस पे अंडरलाइन है उसी को परिवर्तित नहीं करना है जिसको परिवर्तित नहीं करना है जिसमें सिर्फ गलती है उसी को ठीक करना वयंयनु दुग्धप वयं यानि हम सब दूद को हमेंस हम Sब को दूद पीना चाहिए वो नेकार है कि क्या पब पीना चाहिए ऑर्थ पीना चाहिए थीक हैं यहां पर में करता और सब धीक है दुखदकार्द क्या होता है दूद देखिए इसकी क्रिया कौन सी बनाई है इन्होंने इसका रूप कौन समना है दूध दूध शब्ण नपुनसग लिंग होता है और रूप बना रहे हैं विसर्ग लगा रहे हैं विसर्ग क्यों लगाएंगे दूध शब्द जब नपुनस कि किसी चीज को आप कुछ नहीं परिशानी करना है उनको कुछ भी आपको छेड़खानी न करनी है सिर्फ आपको दुखध शब्द जुदु दुखध पुरलींग की तरह लिखा था उसको नपनिसक लिंग की तरह परिवर्तित कर दिया फिर चैनल में आकाशे घर्जती आकाश ही घर्जती हम एसे ही लिखेंगे अब देख लीजिए यहां पर हमने क्या कहा है जब आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि यह पोल स्ट्रिलिंग तो यहां पेर लिखना पहले उसका रूप यह लिखा है मेघम और मेघम मैं से भी फिर हटा दिना मा यह लिखते मेघ डिना अमेद हर जो शब्द होता है मेद कर तें बादल मेरत होता है बादल तो बादल हमारे बना दिया इसको नपुन सक लेंगे तो निलिय का कर वो इसके किती के हिसाब से बना तो एक वचन बेश्म dif जैसे फलम की तरह एक वचन बनाया है तो उसको पुरलिंक के वचण में ले जाओ तो क्या बन जाएगा ये हमारा मेघो मेगह आकाशे गरजती मेग आकाश में गरजता है बादल आकाश में गरजता है अब देखिए बालह पुष्पान तोटियती ठीक है जो हमारा बालक है बालक क्या करता है तोड़ता है किसको पुष्पान पुष्पान किनको फूलों को फूलों को तोड़ता है अब ये पुश्पान शब्द जो लिखा हुआ है अब अगर हम आपको बताएं यहाँ पर बता देते हैं अब पुश्पान शब्द किसके अनुसारूप चल रहा है इसलिए शब्द रूप याद होना चाहिए अगर आप रामह शब्द प्रत्मा विभक्ति के बाद अगर रामान बहुवचन में पुर्लिंग का रूप बनता है दुतिया विभक्ति पुर्लिंग और दुतिया विभक्ति में रामशब्द की रूप बनते हैं रामम रामव रामान यह पुर्लिंग है पुर्लिंग का रामान रूप है तो पुश्प हमारा पुर्लिंग कब से हो गय पुष्प को हमने बहुवचन में क्यों बना दिया पुष्प तो हमारा क्या होता है नपुन्सक लिंग होता है तो अब नपुन्सक लिंग में हमें दुतिया विभक्ती का इन्होंने बहुचन का रूप लिखा है तो दुतिया विभक्ती ही हम लेंगे लेकिन पुर लिंग से हम किसको उठाएंगे नपुंसर लिकों ऊठाएंगे नपुंसर के डुटिया के क्या करना है बहुचन न्dat वोले कैज़ी मोले नपूनशग लिंग में क्या बनता है फ़लंंफले फलानी और फलंफले फलानी यह तो बहुत ही आसान बात हो गई लिए यहाँ नपूनशग लिंग का प्रथमा दुतिया विबक्ती के एक ही तरह की रूप रूप चलते कोई परिवर्थण ही होता है तो बहुवचन का रूफला नहीं होता है तो यहां पर क्या हो जाएगा हमारा पुश्पानी बालह पुश्पानी पुश्पानी शब्द हमारा पुलिंग का बहुवचन होता है वोले नहीं इसको नपुन्सक लिंग का बनाओ तो यहां पर हो गया और यह हो गया हमारा त्रोट यति अब लिखा है सहस्त्राह जनाह धावंती सहस्त्राह जनाह धावंती तो यहां पर यह जनाह शब्द तो सही है इसमें इन्होंने अंडरलाइन गलत कर दी जो सहस्त्र जन शब्द हमारा पॉरलिंग होता है लोग आट सय ठीक है यहां पर लेखा हुआ है छहस्त्र का SAR अर्थ होता है alcohol और जारों तो उसका जब रूप बनेगा तो इसका अर्थ क्या बना भनता है हमारा शहस्त्रम हमेशा क्या बनता है सहस्थ्रम और इन्नों क्या बना दिया सहस्त्रह यह गणना सम्सथ्रई है गलती लेकिन अपन इसको आगे बाले वीडियो में यह भी सीखेंगे अपन यहां पर लिंग संबंद्दीती फुरी ठीक है यह कैसे चैन शब्द के लिए इसको हम किसमें ले जाएंगे अपने हमारे सहस्थ्रय जो शब्द है उसको किस में ले जाएंगे नपॉन्सकत दोनों आ जाते हैं तो उसको नपोल सक्लिंग में तो यह हमारा हूजाएगा सहस्त्रम अगर इनमें अंडर लाइन की है तो इसका मतलब क्या है सहस्त्रम जनम और क्या हो जाएगा जनम सहस्तरमटिक बनाओ दड़ए करेक्शंज करेक्षर न Wishå कि चिसमें अंडर लाइन दोनोचीजों में इसको भी ठाँन मैं टिक करो प्रोसेख संहें पूर लिंद की बात करें हैं उवर बो अगर पूरली गलंच गालत है तो तो नहीं आएगा वहले किसमें आएगा जन शब्द सब्दें या जाएगा अब लोग शब्द लेखे जन हैं कि अनुष्य तो मनुश्य में कौन हो सकता पूर्लिंग किसी लड़की के लिए कि दो सबद नतलु कोो सहस्तरम जनानी क्योंकि जनाह बहुवचन काम М Toyota बहुवचन है तो इसको नपुन्सक लिंग में बनाओ तो यहां क्या बन गया हमारा सहस्त्रम जनानी धावनती ठीक है यह चीजें हो गए अब इसके बाद थोड़ी से और दो चारो धारन और सरल बता देते हैं इतने जैसे कठिन मिना के थोड़ी से सरल पूछ लेते हैं वोले कैसे कह देते हैं बोले कि आ जाते हैं तो क्या करना वहले अंडरलाइड मोंली यहां पर कर देंगे तो सहर शब्द हमारा कैसा है वहले पूलिंक का है क्यों के आपने का दुकिन यह सर्वासंग्या में रजाका बढ़या की मात्रा है तो सर्व नाम में बढ़या की मात्रा लगा दीजिए वो लेकर यह सा बाले का ऐसे ही और भी पूंच लेते हैं किया कि ऐसे कह सकते हो कि कह देंगे वे तव तव गजे धावतह अब इनnोंने क्या किया और इन्होंने इसको गलत कर दिया तहुग गजे दावतह किसमें हुता है दोइवचन का सर्वनाम है लेकिन शबद इन्होंने गजो शब्द है उसको किसकी अनुसार बना दिया बुले गजे इन्होंने किसके अनुसार लिंग संबंदी इन्होंने गज शब्द को गज हमारा पुर्लिंग होता है तो राम की तरह बनना चाहिए तर गजह गजव गजाह तो यहां पे जब तव शब्द हमें देख रहा है कि तव सर्वनाम है जिसका अर्थ तव बना है तो गज शब्द भी क्या बन जाएगा गजव इसके अनुसार भी आप ऐसी परिवर्थ दोई वचन का था वोले यहां पर दोई वचन की बात हो रही थी लेकिन इन्होंने लिंग परिवर्थन गजे लिख दिया था लता लते होता है लड़कियों को लते कह सकते हैं दोई वच यह कैसे हुआ यह हमें नपुनसक लिंग या इस तरी लिंग में क्यों ले गए तो इसको भी पूर लिंग करो तो वोली यह गजव तो सबसे पहले जो हमारे पास सही चीज होती है उसका लिंग और वचन पहचान लेते हैं जैसे वोले इसको पहचाना तव शब्द जो है उ इसकी बेए था पहले साधर आ रहे हैं कोई बिल्कुल बडशानी की नहीं है आराम से आप पहले जो हमारे पाऊ शुद्ध चीज होती है सही जो शब्द होता है उसका लिंग और वचन पहचानों उसकी अनुसार फिर जो गलत सर्वनाम दिया हुआ है उसको ठीक कर देते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में हम एक नया टॉपिक इसी में लिंग के संग में हम अपना पुरुष संबंधी भी दे झालिवा झालिवाइ